Hello friends, I Dr. CS Prashant P. Patel welcomes you in my YouTube channel PMP. तो स्टूडेंट, आज के इस चैप्टर में हम डिस्कस करने वाले हैं Motivation के बारे में कि भाई Motivation क्या होता है। सिंपल सी लैंग्वेज में कहे तो किसी को उत्तेजन देना या किसी को प्रोत्साहन देना कि भाई ये हम कर सकते हैं। जनरली हर किसी को लाइफ में Motivation की ज़रूरत होती है। हमारी पर्सनल लाइफ हो, सेम वे कॉर्पोरेट में भी बिजनेस हो, बिजनेसमैन को भी Motivation की ज़रूरत पड़ती है। एक स्टूडेंट को जैसे पढ़ने के लिए Motivation की ज़रूरत पड़ती है। विदाउट Motivation किसी की भी लाइफ स्मूथली नहीं चलने वाली या कोई भी सक्सेसफुल नहीं होने वाला। आज आप इतने यहाँ तक इस लेवल तक सक्सेसफुल हो because of Motivation. आज मैं यहाँ पे हूँ because of Motivation. आज कोई भी बिजनेसमैन या कोई भी पॉलिटिशियन अपने लाइफ में सक्सेसफुल है because of Motivation. प्रोत्साहन एक ऐसी चीज़ है जो हमें काम करने के लिए आगे बढ़ाती है और हम उस हिसाब से काम करते हैं और हमारे लाइफ के गोल अचीव होते हैं। तो Motivation हर किसी के लाइफ में बहुत ज़रूरी है। सेम वे बिजनेसमैन के लाइफ में भी Motivation बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस बिजनेसमैन को Motivation मिलता है वो बिजनेसमैन अपने बिजनेस को बहुत आगे लेके चला जाता है। तो Motivation is one of the most important part for the business और यही सब कुछ हम इस चैप्टर के अंदर देखने वाले हैं। इस पर्टिकुलर Motivation चैप्टर के हम लोग अलग-अलग पार्ट्स बनाएंगे, पार्ट 1 2 3, ऐसे टोटल 5 से 6 पार्ट होगा जिसमें हम पूरा Motivation कवर करेंगे। बहुत सारी थियरीज एक्सपर्ट्स ने लिखी है Motivation के लिए, तो Motivation की थियरीज हम डिस्कस करेंगे। आज के वीडियो में हम देखने वाले Tools of Motivation कि भाई कैसे लोगों को मोटिवेट किया जाता है। तो हमने नॉर्मल सेंस में तो समझ लिया कि Motivation क्या है, अब उसको डेफिनेटिव, अ, डेफिनेशन के टर्म में समझते हैं। अकॉर्डिंग टू जूसियस, ये आप नाम याद रख लेना, एक्सपर्ट थे, उन्होंने एक्सपर्ट थे, उन्होंने ये अपनी डेफिनेशन दी है। Motivation is the act of stimulating someone और own self to get a desired course of action. जब आपको कुछ अचीव करना है, जैसे कि एक बिजनेसमैन को क्या अचीव करना होता है, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट हो सके उतना वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, बिजनेस 2-3 गुना बढ़ जाए, ये किसी बिजनेस का डिजायर होता है, किसी बिजनेसमैन का डिजायर होता है। आज अपना, आप समझो कि आप अपना बिजनेस लेके बैठे हो, आज आपने बहुत छोटी सी दुकान से शुरुआत की है, तो आपका सपना क्या होगा, वो एक दुकान बड़े-बड़े शोरूम में बदल जाए, आपकी हर जगह ब्रांचेज हो, आपका profit time to time double होता जाए, ये आपका डिजायर होता है। अब ये डिजायर आप तुरंत तो अचीव नहीं कर पाओगे कि भाई आज दुकान खोली, कल ही सारा माल बिक गया, परसों आपकी दुकान डबल हो गई, ऐसा तो होने वाला नहीं है। आपको वेट करना पड़ेगा और वेट बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट में कंपटीशन होगा, आप नए अभी-अभी मार्केट में आए हो, ऐसे ही नहीं चल-, चलने लगेगा बिजनेस।
अब कभी-कभी क्या होता है, बिजनेसमैन जो होते हैं वो डीमोटिवेट हो जाते हैं क्योंकि उनका बिजनेस चलता नहीं है, कस्टमर उनके यहाँ पे आते नहीं है। फिर वो ऐसा सोचते हैं चलना यार छोड़, बिजनेस बंद करता हूँ, उससे अच्छा तो मैं जॉब कर लूँगा, कम से कम इनकम तो होगी, यहाँ पे बैठ के मैं मेरे पैसे ही बिगाड़ रहा हूँ। अब ऐसे टाइम पे वो पूरा डीमोटिवेट हो चुका है, पूरा नेगेटिव हो चुका है, और ऐसे समय पे उसका कोई भी फ्रेंड या रिलेटिव या पेरेंट्स या उसके पार्टनर, कोई भी, कोई भी पर्सन आके उसको जब फिर से प्रोत्साहित करता है कि नहीं तू कर सकता है, तेरे में टैलेंट है, कॉलेज टाइम में तूने बहुत अच्छा काम किया था, इतना बड़ा तू टॉपर था, तू कैसे हार मान सकता है, कुछ ऐसा बोल के जाए कि बिजनेसमैन फिर से जोश में आ जाए कि नहीं भाई मैं कर लूंगा, मैं मेरे डिजायर, मैं मेरे गोल, मैं मेरे ऑब्जेक्ट को अचीव करूंगा, मैं मेरे सपने पूरे करूंगा, और वो फिर से काम पे लग जाता है और अपने बिजनेस को रन करने लगता है। तो ये क्या है? ये Motivation है। बस फर्क ये था कोई और मोटिवेट करके गया। कभी-कभी कुछ लोग कैसे होते हैं लाइफ में, जैसे कि मैंने बताया ना कि आपने बिजनेस शुरू किया, आप डीमोटिवेट हो गए, आपके फ्रेंड ने या किसी ने भी आके आपको मोटिवेट किया। अभी समझो कि कोई नहीं आ रहा है आपके पास, ना आपके रिलेटिव ना कोई फ्रेंड, आप अकेले बैठे हो, आप एकदम डीमोटिवेट हो, तो ज़रूरी नहीं है कोई आके ही आपको मोटिवेट करे, आप खुद को भी तो मोटिवेट कर सकते हो। आप अंदर शांति से बैठो दो घंटे, सोचो और अंदर मन में ही नक्की कर लो, नहीं यार मैं कर सकता हूँ, या आईने के सामने खड़े रह के नक्की कर लो कि नहीं यार मैं कर सकता हूँ, क्यों नहीं कर सकता। तो ये भी तो एक तरीके का Motivation है। Motivation कोई और भी दे सकता है या आप खुद को भी मोटिवेट कर सकते हो अंदर से। और ये Motivation क्यों करना है हमें? ताकि हमारा जो डिजायर है, जो हमारा सपना है, वो हम पूरा कर सके। तो यही डेफिनेशन समझाती है, Motivation is the act of stimulating someone, किसी को प्रोत्साहित करना, स्टिमुलेट करना। Clear? Motivate is the act of stimulating someone, किसी को प्रोत्साहित करना और ओन सेल्फ, या तो खुद को ही प्रोत्साहित कर देना। To get a desired course of action, जो आपके सपने हैं, आपके ऑब्जेक्टिव है, वो आप अचीव कर सको, उसके लिए आप खुद को मोटिवेट करते हो या कोई आके आपको मोटिवेट करता है। तो ये जो एक्टिविटी हो रही है, ये जो पूरी प्रक्रिया हो रही है, जो पूरी प्रोसेस हो रही है, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? Motivation. एक बहुत सी सिंपल सी डेफिनेशन में बहुत कुछ समझा दिया है अकॉर्डिंग टू जूसियस। ये नाम याद रखना, जिनकी एग्जाम MCQ बेस्ड है, आपको पूछ सकते हैं कि भाई ये किसने दी है डेफिनेशन। तो Motivation is the act of stimulating someone और own self to get a desired course of action. तो यहां तक तो क्लियर हो गया कि भाई Motivation यानी क्या।
अब हम आगे बढ़ते हैं, tools of motivation, the main portion of the video, हमारे क्वेश्चन का, हमारे चैप्टर का main part, tools of motivation. आप किसी भी पर्सन को, अब देखिए फॉर एन एग्जाम्पल, आपने बिजनेस शुरू किया, बराबर, अब आपका बिजनेस बड़ा हो चुका है, उसके अंदर सौ जन काम कर रहे हैं। अब आप बॉस हो, आपके नीचे बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। अब जो लोग काम कर रहे हैं ना, वो एम्प्लॉयज है, मतलब पगार लेंगे। इस चलिए इस एग्जाम्पल को थोड़ा सा मोड़ते हैं, बदलते हैं। ऐसा समझो कि आप कहीं पे जॉब कर रहे हो, कोई बिजनेसमैन के यहाँ पे, आपका बॉस जो है उसके अंदर सौ जन काम कर रहे हैं और वो सौ में से एक आप भी हो, बराबर। आप जैसे लोग बहुत सारे लोग उसके अंडर में काम कर रहे हैं। अब जब इंसान, मतलब जब कोई पर्सन नया नया जॉब ज्वाइन करता है ना, काफ़ी जोश में होता है। जैसे कि आप अभी पढ़ाई कर रहे हो, आप जिस दिन पहले दिन जॉब पे जाओगे ना, एकदम फ्रेश होके जाओगे, मतलब एकदम अच्छे इस्त्री के हुए कपड़े पहनोगे, एकदम मोटिवेट जोश में रहोगे, अच्छे से तैयार होके जाओगे, ऐसा लगेगा कि आज सारा ही काम खत्म कर देंगे, इतना आपके अंदर वो जोश होगा। फर्स्ट डे ऑफ जॉब, फिर एक साल होगा, दो साल होगा, फिर आप ठंडे पड़ जाओगे। ये हर किसी के साथ होता है, मेरे साथ भी है, हर एक जो जॉब करता है उसके साथ भी है, और आपके साथ भी होगा अगर आप जॉब करोगे तो। क्योंकि इंसान एक का एक काम बार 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 कर करके कर करके धीरे धीरे काम करना कम कर देता है, क्योंकि उसको साठ साल तक जॉब करनी है। अब वो साठ साल तक सेम काम करेगा तो उसको मज़ा नहीं आने वाला, तो धीरे धीरे उसकी काम की तरीके बदल जाएगी, उसके अंदर वो आलस आ जाएगी। वो बोलते हैं ना, वो जो जोश था, जो Motivation उसके अंदर था पहले दिन, वो Motivation उसके अंदर नहीं दिखेगा। अब वो बॉस का काम है कि जो सौ जन है जो आलसी हो चुके हैं, उनके अंदर फिर से जोश लेके आए, फिर से वो Motivation लेके आए, ताकि वो वही जोश के साथ काम करे और कंपनी फिर से वही जोश के साथ आगे बढ़े। अब वो बॉस के पास दो तरीके हैं आपको मोटिवेट करने के लिए, एम्प्लॉयज को मोटिवेट करने के लिए। एक होता है Nagative Tools of Motivation, एक होता है Positive Tools of Motivation. देखिए हमने सिचुएशन क्या समझी है कि आप लोगों ने काम करना बंद कर दिया है, क्योंकि आप लोग अभी आलसी हो चुके हो, आपको चार पांच साल हो चुके हैं, दो तीन साल से ज़्यादा समय हो चुका है, मतलब अभी आपको काम करने में मज़ा नहीं आ रहा है। तो ऐसे समय पे आपको कैसे मोटिवेट किया जा सकता है? आपका बॉस आपको दो तरीके से मोटिवेट कर सकता है, Nagative Tools of Motivation और Positive Tools of Motivation. नकारात्मक तरीके तरीके से या तो हकारात्मक तरीके से। तो दोनों को समझते हैं, क्या नेगेटिव टूल होते हैं और क्या Positive टूल्स होते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं Nagative Tools of Motivation, जिसमें टोटल दस या ग्यारह पॉइंट है, वन बाय वन सबको समझते हैं। सबसे पहला है वेज कट। सबसे पहला क्या है? वेज कट। समझो आपको जो तनख्वाह मिल रही है, समझो कि आपकी वेजेस या सैलरी जो भी होगी वो दस हजार रुपये है महीने का।
अब आपने काम करना बंद कर दिया तो तो आपका बॉस क्या बोलेगा पता है, तू काम नहीं कर रहा है ना, बहुत आलसी हो चुका है तू, अब तेरे दस हज़ार में से मैं दो हज़ार काट दूंगा, अब आपको आठ हज़ार ही मिलेंगे। अब आपको थोड़ा डर लगेगा, डर लगेगा तो आपको काम नहीं करना है, फिर भी आप काम करोगे। क्लियर? आप मोटिवेट हो जाओगे। क्यों मोटिवेट हो जाओगे? क्योंकि अगले महीने भी काटेगा अगर मैं काम नहीं करूंगा तो। क्लियर? तो ये सबसे पहला तरीका बॉस अपनाते हैं। अब देखिए, मोटिवेट तो हो गए ना आप, भले ही जबरदस्ती तो जबरदस्ती, लेकिन मोटिवेट तो हो गए। तो वेज कट सबसे बड़ा तरीका होता है किसी को मोटिवेट करने का, अपने एम्प्लॉयज को मोटिवेट करने का, काम करने के लिए। Tool number one, wage cut. हाँ, लेकिन ये कैसा टूल है? नेगेटिव टूल है। क्यों नेगेटिव टूल है? ये रिलेशन खराब करता है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के। आज तो ये चला लेगा, उसको कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी ना तो आपकी कंपनी को छोड़ के चला जाएगा, या तो कभी लाइफ में वो आगे बढ़ गया ना कहीं पे अच्छी जगह पे, तो आपकी कंपनी उसके अंडर में आ गई गलती से भी, तो आपकी कंपनी को डुबा के रख देगा। या आप दुश्मन पाल रहे हो ऐसी इस तरीके से। क्लियर? आज तो आप बड़े हो, कल उठ के अगर वो बड़ा हो गया तो फिर ये सारा बदला वो ब्याज के साथ वसूल करेगा। That's why it is called negative tool of motivation. ये टेम्पररी बहुत अच्छा लगता है कि भाई एम्प्लॉय मोटिवेट हो गया, काम करने लगा, लेकिन उसको अंदर से अभी भी काम करने की इच्छा नहीं है, वो तो जबरदस्ती माना है। That's why it is called negative tool of motivation. Motivate तो हो रहा है लेकिन नकारात्मक तरीके से। तो सबसे पहला तरीका है किसी को मोटिवेट करने का वेज कट। दूसरा तरीका है जॉब डिमोशन। आपकी जो पोजीशन है, समझो कि आप कोई एज अ सीनियर मैनेजर हो, तो आपकी पोजीशन को नीचे ट्रांसफर कर देगा, आपको जूनियर मैनेजर बना देगा, या तो आपको मैनेजर से सीधा सुपरवाइजर में ही डाल देगा, या तो सुपरवाइजर से भी और नीचे की पोस्ट में डाल देगा। मतलब आपको बहुत बुरा लगेगा, आपको सीधा धमकाएगा कि भाई तूने काम नहीं किया ना तो तुझे मैं जूनियर बना दूंगा और तेरे जूनियर को मैं तेरा सीनियर बना दूंगा। अब उस पर्सन को डर लगेगा। मतलब समझो आप हो, आप काम नहीं कर रहे हो, मैं आपका बॉस हूँ, मैं आपको ऐसा के ऐसा बोलूंगा तू काम कर वरना आज तो तू सीनियर है कल तू जूनियर होगा। अब आपको डर लगेगा क्योंकि पोजीशन आपकी डिमोशन में जा रही है, आपका प्रमोशन होने के बदले डिमोशन हो रहा है। मतलब डिमोशन होगा तो पगार भी कम हो जाएगी और काम तो कम नहीं होता, काम तो उतना ही मिलता है, भले ही आप नीचे ऊपर से और ज़्यादा काम मिलेगा क्योंकि आपका बॉस भी आपको काम देगा, और वो बॉस कौन बनेगा? आपका ही जूनियर आपका बॉस बनेगा। तो इससे बुरा क्या हो सकता है आपके साथ? तो ऐसी धमकी मिलने पे भी लोग क्या करते हैं, काम करना शुरू कर देते हैं। And that is again a negative tool of motivation. आपको अंदर से इच्छा नहीं है लेकिन आप जख मार के मोटिवेट कर रहे हो खुद को काम करने के लिए। थर्ड पॉइंट है इम्पोजिंग पेनल्टीज। ये भी एक तरीका है।
मैं, आप समझो काम नहीं कर रहे हो, मैं आपके ऊपर पेनल्टीज लगाऊंगा, दंड लगाऊंगा कि सौ रुपया फाइन, ये काम नहीं किया हजार रुपया फाइन, ये काम नहीं किया पाँच सौ रुपया फाइन, ये काम नहीं किया पाँच हजार रुपया फाइन। जितना बड़ा काम होगा उतनी बड़ी पेनल्टी लगाऊंगा। अगर आपने वो काम नहीं किया, छोटा काम है तो पाँच सौ रुपया पेनल्टी, बड़ा काम है तो पाँच हज़ार, और बड़ा काम है तो पचास हज़ार तक पेनल्टी। आपकी सैलरी भी उतनी नहीं होगी जितनी मैं पेनल्टी लगाऊंगा। मतलब ऐसे भी आपके पास काम करवा सकते हैं। क्यों? अब पेनल्टी लगेगी तो आपको डर लगेगा, अब दूसरी बार आप गलती नहीं करोगे, अब ध्यान से काम करोगे, समय पे काम करोगे, जल्दी से फिर से आप काम करना शुरू करने लगे। आपको करना नहीं है, लेकिन आप पेनल्टी के डर के वजह से काम कर रहे हो। तो again it is a motivating factor, but a negative motivating factor. Next one is issuing memos. Notice जिसे हम कहते हैं कि अपने एम्प्लॉयज को नोटिस दे दो कि ये लास्ट वार्निंग है, ये सेकेंड लास्ट वार्निंग है, अगली बार तूने कुछ किया ना तो तुझे कंपनी से निकाल देंगे, या तो तेरा डिमोशन कर देंगे, या तेरे पे पेनल्टी। बार उसको नोटिस दे के डराओ। कुछ लोग कैसे होते हैं, नोटिस दे के डर जाते हैं कि यार ये नोटिस आई है अब तो संभलना पड़ेगा, वरना मेरी करियर पे रेड मार्क लग जाएगा। क्लियर? कुछ लोग ऐसे कॉरपोरेट में ऐसा होता है कि नोटिस दी जाती है अगर काम नहीं करते थे, और दो तीन दो तीन नोटिस हो जाए तो सीधा करियर पे रेड मार्क आ जाता है। तो इस तरीके से भी आप काम निकलवा सकते हो। मतलब समझो आप, मैं आपका बॉस हूँ, आप काम नहीं कर रहे हो, तो मैं क्या करूँगा, आपको दो तीन नोटिस सर्व कर दूंगा। अब आपको डर लगेगा कि यार दो तीन तो आ गई और एक आ गई ना तो सीधा रेड मार्क लग जाएगा, उससे अच्छा मैं काम कर लेता हूँ, छोड़। हो गए ना आप मोटिवेट। आपकी इच्छा नहीं है काम करने की, लेकिन फिर भी आप मोटिवेट हो गए। क्लियर? तो ये देखिए सारे तरीके एम्प्लॉय के पास फिर से काम करवा रहे हैं, लेकिन ये तरीके सही नहीं है। वो बेचारा डर के मारे मोटिवेट हो रहा है। कभी भी ऐसे मोटिवेट करना चाहिए नहीं। मैंने जैसे कहा ना, आज तो वो काम कर लेगा, कल उठ के अगर वो आगे बढ़ गया ना तो आपकी कंपनी को डुबाने के लिए वो हर एक चीज़ करेगा, आपको डुबा के रख देगा, आपकी करियर को डुबा के रख देगा। तो ऐसा ना करो, सभी को दोस्त बना के ही चलो, सबसे बेटर ऑप्शन। और दूसरी चीज़, उसकी भी तो लाइफ है, चलने दो। हाँ, उसको थोड़ा समझाओ कि भाई काम करो। क्लियर? तो कुछ दूसरे भी तरीके हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं ये सारे तरीके आप अपनाओ। Next one is threatening, threatening of dismissal. उसको धमकी दो, मैं तुझे निकाल दूंगा। अगर वो काम नहीं कर रहा है तो सीधा धमकी देने की, तुझे निकाल दूंगा। अब उसको डर लगेगा कि यार निकाल देंगे तो क्या होगा, मेरी फैमिली है, मेरे लोन चलते हैं, बराबर। ये उसको डर लगेगा कि यार मेरी एक सोर्स ऑफ इनकम बंद हो जाएगी, उससे अच्छा मैं काम कर लेता हूँ, छोड़ना। तो ये भी एक तरीका है कि आप उसको निकालने की, जॉब पे से निकालने की धमकी दे दो, तो भी वो फिर से काम पे लग जाएगा।
नो बोनस, सबसे ज़्यादा चलने वाला टूल है ये इंडिया के अंदर। देखना आप इंडिया में मेजोरिटी कॉर्पोरेट बोनस नहीं देते, जानबूझ के नहीं देते। जनरली हमारे यहाँ पे दिवाली पे बोनस दिए जाते हैं, लेकिन बहुत सारे कॉर्पोरेट बोनस नहीं देते। क्यों? वो ऐसा बोल देते आपने काम तो किया नहीं। अब ऐसा बोलने की वजह से उनका बोनस चला गया। एक बार बोनस जाए फिर वो एम्प्लॉय को बुरा लगता है, फिर वो ट्राई करेगा कि इस साल तो मैं काम करूंगा ताकि अगली दिवाली पे मुझे बोनस मिल जाए, क्योंकि बोनस बहुत मायने रखता है। बोनस यानी एक एक्स्ट्रा सैलरी होती है वो, क्लियर? तो ये चीज़ है। तो बोनस के लिए आप ऐसा भी बोल सकते हो कि काम नहीं किया तो बोनस नहीं मिलेगा, तो, तो वो काम करने लगेगा क्योंकि उसको बोनस चाहिए। अगर मैं आपका बॉस हूँ, मैं आपको डरा दूँ कि अगले महीने बोनस है वो नहीं मिलेगा अगर तू काम नहीं करेगा तो, तो आप काम करने लगोगे। इच्छा नहीं है काम करने की फिर भी करोगे क्योंकि बोनस चाहिए। नो अलाउंसेस, बेटा अलाउंसेस यानी क्या कि जैसे कि आपको यूनिफॉर्म होते हैं उसके लिए पैसे मिलते हैं आपको कि आप यूनिफॉर्म खरीद लो, अथवा या तो, या तो फिर है ना आपको आ, आ, मील प्रोवाइड करते हैं। मील यानी कि खाना, दोपहर का लंच होता है वो कंपनी की तरफ से प्रोवाइड होता है। अगर आपके बच्चे होते हैं तो उनकी पढ़ाई का खर्च कंपनी उठाती है। ये अलग-अलग तरीके के अलाउंस होते हैं, जैसे कि children education allowance, children hostel allowance, uniform allowance, meal allowance, transportation allowance, clear, dearness allowance, T A, D A, बहुत तरीके के अलाउंसेस होते हैं जो एक कॉर्पोरेट में एम्प्लॉयज़ को दिए जाते हैं। अब समझो मैं आपका बॉस हूँ, आपको बहुत सारे अलाउंसेस कंपनी दे रही है, बराबर, लेकिन फिर भी आप मोटिवेट नहीं हो रहे हो, आप काम नहीं कर रहे हो, तो मैं क्या करूँगा, आपके अलाउंसेस बंद कर दूंगा। अब आपके अलाउंस बंद हो गए मतलब कितना सारा पैसा आपका कट गया एक तरीके से, तो आप फिर से काम करना शुरू कर दोगे। ऐसे भी आप काम करवा सकते हो, नो अलाउंसेस, वो अपने आप काम करना शुरू कर देगा। Same way no perquisites. Perquisites यानी क्या, देखिए अलाउंसेस आपको कैश में दिया जाता है, पैसा, पैसा मिलता है उस चीज़ के लिए, जैसे यूनिफॉर्म के लिए पैसा, खाने के लिए पैसा, बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसा, ट्रांसपोर्टेशन के लिए पैसा, आपको अलाउंसेस में कैश मिलता है। परक्विजिट में क्या होता है, कैश नहीं मिलता, आपको कोई चीज़ मिलती है, जैसे कि रहने के लिए घर दिया जाता है, एक कार या बाइक लेके दी जाती है ताकि आप घर से ऑफिस आ पाओ, क्लियर। घर के अंदर आपको टीवी, फ्रिज, फर्नीचर ये सब करवा के दिया जाता है ताकि आपका घर अच्छा लगे। कंपनी ऐसे खर्चे भी करती है अपने एम्प्लॉयज़ के लिए ताकि उनको एक अच्छा एटमॉस्फेयर मिले, मिले। तो ये रीज़न से भी कंपनी ये सब इस इन सब फैसिलिटीज़ को परक्विजिट्स कहते हैं। अब समझो आपको सारे परक्विजिट मिल रहे हैं फिर भी आप काम नहीं कर रहे हो, तो मैं आपको डराऊंगा कि अगले महीने से सारे परक्विजिट बंद, तेरी जो जितनी भी चीज़ें तुझे दी है ना हम वापस ले लेंगे तेरे से।
अब अब आपको डर लगेगा कि यार ये तो मेरे सारे परक्विजिट चले गए, तो फिर से काम करना शुरू कर देंगे। तो ये एक तरीका है, नो परक्विजिट, अपने आप एम्प्लॉयज मोटिवेट हो जाएंगे। थ्रेटन टू ट्रांसफर, ये भी एक तरीका है। आप काम नहीं कर रहे हो तो मैं आपको धमकाऊंगा कि तू काम कर वरना तेरा ट्रांसफर मैं साउथ इंडिया में कर दूंगा, जंगलों के बीच में, अपनी जहां पे दूसरी ब्रांच है, फिर वहां की लैंग्वेज भी तुझे नहीं आती है, कैसे काम करेगा तू। अब आपको डर लगेगा क्योंकि आप सालों से यहाँ पे रह रहे हो, आपके बच्चे बड़े हो चुके हैं, यहाँ पे स्कूल कॉलेज में पढ़ रहे हैं। अब ऐसे एम्प्लॉय को आप डराओगे तो वो डर जाएगा कि भाई इतना दूर ट्रांसफ़र, मेरी फैमिली को लेके मैं जाऊंगा कहाँ, हम तो यहाँ पे सेटल हो चुके हैं। तो फिर से वो काम करना शुरू कर देगा। देखो ये सारे तरीके ऐसे हैं ना जिसमें एम्प्लॉय काम करना शुरू कर देगा, वो मोटिवेट हो जाएगा काम करने के लिए, जो आलस है वो उसकी दूर हो जाएगी। लेकिन again it is a negative way. Over time without extra wages, आप ये भी एक कर सकते हो, काम कर वरना बिठाऊंगा लेकिन काम किए बिना जाने नहीं दूंगा तुझे। भले ही तेरी जॉब पांच बजे खत्म हो जाती है, मैं तुझे दस बजे तक बिठाऊंगा अगर तूने काम नहीं खत्म किया तो, वरना पूरी रात बिठाऊंगा। पहले तू काम खत्म कर फिर घर पे जा, और जितना टाइम तू एक्स्ट्रा बैठेगा ना उसका कोई पैसा नहीं मिलेगा तुझे। अब, अब वो टाइम पे काम खत्म करेगा। क्लियर? ये भी एक तरीका है, extra time without wages. And last, no commission. कभी कभी कंपनियां कमीशन देती है अपने एम्प्लॉयज को, सैलरी तो देती है प्लस एक्स्ट्रा कमीशन, तो उनको डराओ कि तू काम नहीं करेगा तो कमीशन नहीं मिलेगा तुझे, तो अपने आप काम पे लगेगा। तो ये सारे तरीके जो है, ये सभी टूल है, ये सभी तरीके हैं जिससे आप अपने एम्प्लॉयज को मोटिवेट कर सकते हो काम करने के लिए। लेकिन एक चीज याद रखिए, ये सारे के सारे कैसे है, Nagative tools of Motivation है। क्लियर? ये कोई सही तरीका नहीं है किसी को काम करवाने का या किसी के पास से काम निकलवाने का। हाँ, लेकिन एक चीज है, एम्प्लॉय मोटिवेट जरूर होता है। क्लियर? वो प्रोत्साहित हो जाता है काम करने के लिए, गलत तो गलत तरीके से। चलिए, तो हमने क्या देखा था कि भाई Tools of Motivation में दो तरीके के टूल है, एक नेगेटिव टूल, दूसरा Positive टूल। Nagative टूल्स हमने देख लिए, ये सारे नेगेटिव टूल्स थे। अब बात करते हैं Positive टूल्स। Positive टूल्स मतलब क्या? ये एक अच्छा तरीका है जिससे एम्प्लॉय को भी बुरा लगता नहीं है और वो काम करना शुरू कर देता है। That is called positive tool of motivation. इंसानियत के नाते इस तरीके से आपको एम्प्लॉय को मोटिवेट करना चाहिए। जैसे कि पहला, फिनेंशियल इंसेंटिव्स। अगर वो काम नहीं कर रहा है तो आप उसको पैसा ऑफर करके देखो ना, शायद क्या पता उसको सैलरी कम लगती हो, उसको बोलो कि तेरी सैलरी और दस हज़ार बढ़ा देंगे। जैसे कि आप मेरे यहाँ पे का, का काम कर रहे हो, बराबर तीस चालीस हज़ार की आपकी सैलरी है, मैं आपको ऑफर करूंगा और टेन थाउजेंड एक्स्ट्रा ले ले, बस तू काम कर।
अब इसमें क्या एम्प्लॉय को बुरा लगा? नहीं, ऊपर से उसको तो अच्छा लगेगा कि चलो कंपनी ने मेरी इच्छा पूरी की, पर इसमें आपके रिलेशन भी खराब नहीं होते और एम्प्लॉय मोटिवेट होकर काम करने लगता है। तो सबसे अच्छा तरीका है फिनेंशियल इंसेंटिव्स। दूसरा कंपटीशन, यह है ना इंडिया में बहुत ज्यादा यूज होता है। इसमें क्या करना है पता है आपको? समझो कि आपकी कंपनी में सौ जन है, जैसे कि मैं आपका बॉस हूं, बराबर, आप सभी लोग मेरे नीचे काम कर रहे हो, आप सौ जन हो टोटल। मैं सबको एक एक करके ऑफिस में बुलाऊंगा और सबको ऐसा, मतलब समझो मिस्टर ए को मैं बुलाऊंगा और मिस्टर ए को ऐसा बोलूंगा, तू क्या काम करता है मिस्टर ए, तू तो आलसी हो चुका है, तेरे से अच्छा काम तो मिस्टर बी करता है, कितना अच्छा काम करता है, मैं तो सोच रहा हूं उसको ही मैं मैनेजर बना दूंगा नेक्स्ट साल, आने वाले साल में वही सब कुछ करेगा, उसकी सैलरी बढ़ाऊंगा, क्या काम करता है वो जोरदार। फिर ए को ऑफिस के बाहर भेज दूंगा, फिर बी को बुलाऊंगा और बी के लिए ऐसा बोलूंगा, तू क्या काम करता है, तुझे कुछ भी नहीं आता, तेरे से अच्छा काम तो ए करता है, उसको ही मैं मैनेजर बनाऊंगा। समझ रहे हो आप क्या कर रहे हो? आप कंपटीशन क्रिएट कर रहे हो। वो ए जो है वो नर्वस होके बाहर गया कि यार साला मेरे से अच्छा तो बी काम कर रहा है। अब बी भी यही मन में सोच रहा है, मेरे से मुझे मेरे से अच्छा तो ए काम कर रहा है, एक्चुअली दोनों ही बेकार काम कर रहे हैं, लेकिन अभी एक दूसरे को काटने के लिए वो काम करना शुरू कर देंगे। क्लियर? डिवाइड एंड रूल अंग्रेजों का नियम है। क्लियर? फुट गिराओ और राज करो, यही चीज है। अल्टीमेटली दोनों मोटिवेट हो गए अपने अपने लेवल पे, और उसमें आपका कुछ बिगड़ा नहीं ना, आपने उनके ऊपर कोई फोर्स किया कि भाई ये कर ये कर वरना निकाल दूंगा, ना ये करूंगा ना वो कर, कोई नहीं। तो ये एक Positive टूल ऑफ Motivation है। आप कंपटीशन लगा के, आग लगा के भी मोटिवेट कर सकते हो किसी को। Interest in personal problem of employees, ये एक तरीका अच्छा है। हमारे यहाँ पे कैसा है पता है, लोगों को अपने जो बिजनेसमैन है, जैसे कि बॉस होते हैं, उनको अपनी लाइफ से ही मतलब है। वो कभी अपने एम्प्लॉय के बारे में सोचते ही नहीं है कि उसकी पर्सनल लाइफ में क्या प्रॉब्लम है। कुछ तो होगा ना जि-, जिसने वो इतना अच्छा बंदा था, वो जब नया नया आया, ऐसा तो क्या हो गया कि उसने काम करना बंद कर दिया, कोई तो प्रॉब्लम होगी ना। तो उसको जाके पूछो कि भाई प्रॉब्लम क्या है, और पूछने के बाद सिर्फ सुनने के लिए प्रॉब्लम मत सुनो, उस प्रॉब्लम को सॉल्व भी तो किया जा सकता है ताकि वो फिर से मोटिवेट हो। क्लियर? उनकी प्रॉब्लम सुनो, उनके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करो, चाहे फिर उनकी पर्सनल प्रॉब्लम हो, प्रोफेशनल प्रॉब्लम हो, कोई भी हो। और ये जब आप करते हो ना, समझो कि आप उदास बैठे हो, बराबर, आपकी पर्सनल लाइफ में कोई प्रॉब्लम है जो मैं सॉल्व कर सकता हूँ या कंपनी उसको सॉल्व कर सकती है फिनेंशियली या बाय वॉट एवर वे, तो क्यों ना करूं मैं वो। अगर मैं वो सॉल्व करूंगा तो आपको ही अच्छा लगेगा, आपको कंपनी के प्रति वफादारी होगी कि नहीं यार कंपनी ने मेरी प्रॉब्लम सॉल्व की, अब मैं कंपनी के लिए कुछ करके दिखाऊंगा।
या समझो आपको कोई प्रोफेशनल प्रॉब्लम है कंपनी के अंदर, वो आके आप पूछ, मैं मतलब मैं आपको पूछूँगा ये क्या प्रॉब्लम है, तो आप बोलोगे कंपनी में ये प्रॉब्लम है, उसके से मुझे काम करना अच्छा नहीं लगता, तो मैं उस प्रॉब्लम को सॉल्व करूँगा। तो जब आप अपने एम्प्लॉयज़ की प्रॉब्लम सॉल्व करते हो, वो उस प्रॉब्लम में से बाहर आ जाता है, तो उसके अंदर एक नया जोश आ जाता है कंपनी के लिए। तो ये भी एक तरीका है, कभी अपने एम्प्लॉय को बिठा के पूछो, क्लियर, और उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दो, सबसे अच्छा तरीका है। तो उससे क्या होगा, हर एक एम्प्लॉय मोटिवेटेड आपको दिखेगा। Next one is recognition and appreciation. अगर कोई एम्प्लॉय कुछ अच्छा करता है, देखो हम बुरा करते तो उसको डांट देते हैं, तो कुछ अच्छा करे तो उसको अप्रिशिएट भी करो ना लोगों के बीच में। तो ये भी एक चीज़ है, जब आप कुछ ऐसा करोगे ना तो आप समझो कि आपको 10 या 15 या 100 जन के बीच में आपको बोले कि भाई इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, इनके वजह से हमारा कंपनी का इतना प्रॉफिट हुआ, ये टारगेट अचीव हुए, इस साल उन्होंने इतना सारा काम किया, उसको कितना अच्छा लगेगा। लेकिन अगर आप उसको, उसने जो काम किया वो आप गिन ही नहीं रहे हो, वो चल रहा है बस, वो काम कर रहा है लेकिन दिख नहीं रहा है किसी को भी, तो वो तो डीमोटिवेट हो जाएगा ऐसे। तो आप उसको मोटिवेट करो। हमारे इंडिया में बहुत सारे एम्प्लॉयर जो है, एम्प्लॉयर यानी कि बॉस, एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट नहीं करते। हमारे यहाँ पे बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉयर हैं जो एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट नहीं करते, अप्रिशिएट नहीं करते, और उसी वजह से कंपनियाँ डूब जाती है। तो अगर आपको कंपनी को टिकानी है तो अपने एम्प्लॉय के अंदर मोटिवेट लाओ, Motivation लाओ। और वो Motivation कब आएगा उनके अंदर? जब आप उनको अप्रिशिएट करोगे, जब आप उनको रिकॉग्नाइज करोगे सभी के बीच में। तो ये भी एक तरीका है अपने एम्प्लॉयज़ में एक नया जोश जगाने के लिए। Next one is sense of pride. ये भी एक कर सकते हो आप। भाई सेंस ऑफ प्राइड यानी क्या कि भाई उनको आप स्टेज पे बुला के उनका सम्मान करो कि भाई इन्होंने, जैसे कि समझो कोई एम्प्लॉय ऐसा है जिसने कंटिन्यूसली 40 साल तक सिर्फ और सिर्फ आपकी कंपनी में काम किया, मतलब वो अपनी वफादारी दिखा रहा है, तो ऐसे लोगों को स्टेज पे लाके जाके उनका सम्मान करो। उससे क्या होगा, उससे बाकी सबको सबक मिलेगी यार मैं भी कुछ ऐसा करूँ तो, तो मुझे भी जब रिटायरमेंट आएगी तब ऐसा सम्मान मिलेगा। किसी ने पूरी, मतलब उन्होंने 40 साल बहुत अच्छा काम किया, तो ये लोग भी तो मोटिवेट हो गए कि मैं 40 साल इसी कंपनी में रहूँगा और एकदम जबरदस्त काम करूँगा। कुछ ऐसा करके भी आप लोगों को मोटिवेट कर सकते हो। देखिए ये सारे कैसे तरीके, Positive तरीके हैं, इसमें किसी के साथ कुछ बुरा नहीं हो रहा है, आप किसी के ऊपर कोई फोर्स नहीं कर रहे हो, वो अपने तरीके से मोटिवेट हो रहे हैं।
Next one is delegation of responsibility. कुछ लोग होते हैं ना, उनको जिम्मेदारियां और ज्यादा पसंद आती है। किसी को पसंद आती है काम करना, किसी को अच्छा लगता है। जनरली कैसा होता है, एक काम दो वो करेगा, दूसरा काम दो करेगा, तीसरा काम दो करेगा, चौथे में सारे काम मैं ही करूँ क्या, दूसरे किसी को भी दो, ऐसा सोचने वाले लोग ज्यादा होते हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको आप जितना ज्यादा काम दोगे ना, वो उतना डबल जोश में काम करते हैं, जिसे हम लोग वर्कोहॉलिक पर्सन कहते हैं, जिनको काम करना बहुत पसंद होता है। सर ऐसे कोई होता नहीं है, होते हैं। आपकी खुद की लाइफ में देखो, आपके पेरेंट्स, आपकी जो मदर है, वो हमेशा काम में जोश ही दिखाते हैं। जैसे कि वो सुबह सात बजे उठ के घर का काम करना शुरू कर देते हैं। उनको पता चले कि कोई संडे को गेस्ट आ रहे हैं तो सात बजे के बदले पाँच बजे उठ जाएंगे और डबल जोश में काम करेंगे। अब देखो उनकी जिम्मेदारी एक बढ़ गई, गेस्ट आने वाले, तो जिम्मेदारी बढ़ने पे उन्होंने डबल जोश में काम किया। जिम्मेदारी बढ़ने पे तो उनको आलस आनी चाहिए थी। तो मैंने कहा ना, हर एक कोई ऐसा नहीं होता, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको आप जितना ज़्यादा काम देते हो ना, वो उतना ज़्यादा मोटिवेट होते हैं, वो इतना टाइम दे के और काम करते हैं। और ऐसे लोग भी कंपनीज में होते हैं जिनको काम पसंद होता है। क्लियर? ऐसा नहीं, हाँ नाइन्टी परसेंट केस में लोग आलसी होते हैं, वो काम छोड़ के निकल जाना पसंद करते हैं, लेकिन दस प्रतिशत ऐसे भी होते हैं जिनको सच में करना अच्छा लगता है काम। क्लियर? तो अगर आप ऐसा कोई एम्प्लॉय है आपकी कंपनी में तो उसको आप मोटिवेट कर सकते हो। कैसे? और ज़्यादा काम देके, ताकि उसको मज़ा आए, उसको अंदर से। ऐसे लोग क्या सोचते पता है कि यार मुझे काम दे रहे मतलब मेरे में कोई खासियत है, मैं ही कंपनी चला सकता हूँ, और वो मोटिवेट हो जाते हैं अंदर से ही। तो आप ऐसे भी किसी को मोटिवेट कर सकते हो। हाँ, लेकिन ये तरीका सभी एम्प्लॉय पे काम आता नहीं है, ये कुछ गिने चुने एम्प्लॉयज़ के ऊपर ही काम करता है, बाकी वरना ये तो ऐसा करने जाओगे तो मोटिवेट तो नहीं होगा, डीमोटिवेट हो जाएगा। तो ये बहुत सोच समझ के ये तरीका अपनाना पड़ता है। तो एक चीज़ तो क्लियर हो गई, हमने दो तरीके के टूल देख लिए, Positive टूल और Nagative tool of motivation. Clear? अगर आपको किसी को मोटिवेट करना है तो आप कैसे कर सकते हो, या तो हकारात्मक तरीके से या तो नकारात्मक तरीके से। अब देखिए, अगर आपकी एग्जाम डिस्क्रिप्टिव होती है, क्लियर, तो ये सेवन मार्क्स का क्वेश्चन है कि भाई explain the tools of motivation. तो आपको सबसे पहले क्या करना है, Motivation की डेफिनेशन लिख देनी है, वो जो जूसियस की डेफिनेशन थी वो। फिर उसके बाद मतलब वो दो तीन लाइन की डेफिनेशन होगी, उसके बाद आपको ये चार्ट बना देना है। कौन सा वाला? Tools of motivation.
फिर उसके अंदर दो पार्ट कर देने, नेगेटिव टूल, Positive टूल। फिर नेगेटिव टूल के अंदर उसी चार्ट में नीचे बॉक्स बना के सारे पॉइंट लिख देने के और Positive के नीचे बॉक्स बना के उसके छः पॉइंट लिख देने के। नेगेटिव में ग्यारह पॉइंट है, Positive में छः पॉइंट है। आप डेफिनेशन लिखोगे और ये पूरा चार्ट आप ड्रॉ करोगे तो आपका आराम से एक पेज हो जाएगा। फिर आप सभी टूल के बारे में थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करिए, तीन चार तीन चार लाइन में, तो आपका आंसर आराम से चार पेज जितना हो जाएगा, साढ़े तीन चार पेज जितना, and that will be enough for descriptive exam. और अगर आपकी एग्जाम MCQ बेस्ड है तो ये पॉइंट्स सारे याद रख लीजिएगा कि भाई कौन से नेगेटिव टूल है, कौन से Positive टूल है, डेफिनेशन किसने दी थी। हालांकि हम MCQ का वीडियो बनाएंगे इस चैप्टर का पर्टिकुलरली, जिसमें हम बहुत सारे MCQ डिस्कस करेंगे, लेकिन तब तक आप इसको प्रैक्टिस करिए। और हाँ, इस वीडियो के अंदर आपको बहुत सारे पार्ट दिखेंगे, पार्ट वन टू थ्री फोर, तो आप सीक्वेंस में सारे पार्ट देखिए ताकि आपका Motivation चैप्टर जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। तो thank you so much dear for watching part one. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर पार्ट टू में। Thank you so much.